हेलो स्टूडेंट्स, मैं KRISHN PAL SINGH, सहायक आचार्य भूगोल, आज लेके आया हूँ आपके लिए एक नया वीडियो। और आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं जेट स्ट्रीम की। जेट स्ट्रीम, जेट स्ट्रीम की विशेषताएँ और प्रकार। तो सबसे पहले हमें ये समझना है कि जेट स्ट्रीम किसे कहते हैं। तो जेट स्ट्रीम मध्य अक्षांशीय क्षेत्रों में क्षोभ मंडल के ऊपरी हिस्से में अर्थात क्षोभ सीमा के पास पश्चिम से पूर्व की ओर बहने वाली अत्यधिक तीव्र गति वाली हवाओं की एक पट्टी है। यह सक्रिय, सर्पिल एवं तेज गति वाली वायु धारा की पट्टी है। अर्थात क्षोभ सीमा के नज़दीक ऊपरी वायुमंडल में पश्चिम से पूर्व की ओर जो अत्यधिक तीव्र गति वाली सर्पिल आकार की हवाओं की पट्टी पाई जाती है उसे ही जेट स्ट्रीम के नाम से जाना जाता है। ये जेट स्ट्रीम वायुमंडल में बहुत महत्वपूर्ण, अ, परिवर्तन के लिए उत्तरदायी है तथा प्रमुख रूप से मानसून पर जेट स्ट्रीम का बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है। अब हम यहाँ पर जानेंगे जेट स्ट्रीम की प्रमुख विशेषताएँ क्या हैं। तो जेट स्ट्रीम की विशेषताओं की बात करते हैं तो सबसे पहली विशेषता है जेट स्ट्रीम की कि यह क्षोभ सीमा के पास तीव्र गति से बहने वाली पछुआ हवाओं की पट्टी है। अर्थात जेट स्ट्रीम क्षोभ सीमा के पास लगभग 10 से 12 किलोमीटर की ऊंचाई पर पाई जाने वाली पछुआ हवाओं की पट्टी है, जिसमें हवाएँ काफ़ी तीव्र गति से पश्चिम से पूरब की ओर प्रवाहित होती हैं। दूसरी प्रमुख विशेषता है कि इनकी चौड़ाई, अर्थात इस जेट स्ट्रीम की जो पट्टी है इसकी चौड़ाई 40 से 160 किलोमीटर के बीच है। अर्थात जेट स्ट्रीम की पेटी का फैलाव ऊपरी वायुमंडल में 40 किलोमीटर से 160 किलोमीटर की चौड़ाई में पाया जाता है तथा इसकी मोटाई या गहराई 2 से 3 किलोमीटर तक पाई जाती है। तो ये जेट स्ट्रीम 40 से 160 किलोमीटर की चौड़ाई और लगभग 2 से 3 किलोमीटर की मोटाई के बीच हवाओं का एक क्रम है। जेट स्ट्रीम की तीसरी प्रमुख विशेषता है कि इसमें हवाओं की गति 120 किलोमीटर प्रति घंटा से भी अधिक होती है। अर्थात ये बहुत तीव्र गति से चलने वाली हवाएँ हैं जिसमें हवाओं की गति 120 किलोमीटर या इससे भी अधिक तीव्र गति से हवाएँ प्रवाहित होती हैं। और जेट स्ट्रीम में हवाओं की गति ग्रीष्मकाल की तुलना में शीतकाल में अधिक पाई जाती है। अर्थात शीतकाल में जेट स्ट्रीम की गति और भी अधिक तीव्र होती है।
जेट स्ट्रीम की अगली विशेषता है कि जेट स्ट्रीम की जो पेटी है, उसका खिसकाव सूर्य के उत्तरायण और दक्षिणायन होने के साथ क्रम से होता रहता है और जब सूर्य उत्तरायण होता है तो जेट स्ट्रीम की पेटियाँ उत्तर की तरफ और दक्षिणायन होता है तो जेट स्ट्रीम की पेटियाँ दक्षिण की तरफ खिसकती हैं। अर्थात ग्रीष्म और शीत ऋतु के अनुसार जेट स्ट्रीम की पेटी का खिसकाव होता रहता है। ग्रीष्म काल में जेट स्ट्रीम ध्रुवों की ओर और शीतकाल में जेट स्ट्रीम विषुवत रेखा की ओर खिसक जाता है। जेट स्ट्रीम की अगली विशेषता है कि इन जेट स्ट्रीम और इन जो जेट स्ट्रीम की जो पेटी है, जो जेट स्ट्रीम है, इसके बारे में सर्वप्रथम जानकारी द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान हुई थी, जबकि अमेरिका के द्वारा जापान पर परमाणु बमों से हमला किया गया। तो उस द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान अमेरिका की तरफ से हमला करने के लिए जाने वाले जो वायुयान थे, उनको जापान की तरफ अर्थात पश्चिम से पूरब की ओर जाने पर अवरोध का एहसास होता था तथा वापस लौटते हुए उन वायुयानों को धकेलने का एहसास होता था। तो फिर विद्वानों ने इस चीज़ के बारे में खोज की तो इस जेट स्ट्रीम के बारे में पता लगा कि ऊपरी वायुमंडल में 10 से 12 किलोमीटर की ऊंचाई पर एक बहुत ही तीव्र गति से बहने वाली हवाओं का क्रम पाया जाता है और वही हवाओं का क्रम उस समय द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान उन वायुयानों की गति को रोकने अथवा पूरब से पश्चिम आते हुए वायुयानों की गति को और अधिक तीव्र बनाने के लिए उत्तरदायी था। तो इसी कारण से इन हवाओं को जेट स्ट्रीम के नाम से जाना जाता है, क्योंकि इन हवाओं की खोज जेट वायुयानों के द्वारा ही हुई थी। अब हम बात करते हैं जेट स्ट्रीम के प्रकार की, कि जेट स्ट्रीम कौन कौन से इसके वर्ग हैं या जेट स्ट्रीम कितने प्रकार की है। तो जेट स्ट्रीम को प्रमुख रूप से दो वर्गों में बांटा जाता है, एक है उपोष्ण जेट स्ट्रीम और दूसरा मध्य अक्षांशीय या ध्रुवीय वाताग्री जेट स्ट्रीम। तो सबसे पहले हम बात करते हैं उपोष्ण जेट स्ट्रीम की, और उपोष्ण जेट स्ट्रीम पृथ्वी पर 30 से 35 डिग्री अक्षांशों के बीच दोनों ही गोलार्धों में पाया जाता है। ये उपोष्ण जेट स्ट्रीम की उत्पत्ति प्रमुख रूप से पृथ्वी के घूर्णन क्रिया की वजह से होती है कि जो ध्रुवीय क्षेत्रों से अत्यधिक तापमान की वजह से जो हवाएँ ऊपर की ओर उठती हैं, तो ऊपरी वायुमंडल में पहुँचने के पश्चात वो हवाएँ क्रमशः उत्तर और दक्षिण की ओर मुड़ जाती हैं और उत्तर और दक्षिण की ओर मुड़ने वाली जब हवाएँ ऊपरी वायुमंडल में आगे बहती हैं तो कोरियोलिस बल की वजह से उनकी दिशा में परिवर्तन होता है और वो क्रमशः उत्तरी गोलार्ध में अपने दाहिनी ओर और दक्षिणी गोलार्ध में अपने बाईं ओर मुड़ती हैं और इस कारण से लगभग 30 से 35 डिग्री अक्षांशों तक पहुँचते पहुँचते इन ऊपरी वायुमंडल की जो हवाएँ हैं उनकी डायरेक्शन पश्चिम से पूरब की ओर हो जाती है और यही हवाएँ 30 से 35 डिग्री अक्षांशों में अत्यधिक तीव्र गति से सर्पिल आकार में बहने लगती हैं, जिसको उपोष्ण जेट स्ट्रीम के नाम से जाना जाता है। दूसरी बात करें हम मध्य अक्षांशीय या ध्रुवीय वाताग्री जेट स्ट्रीम की, तो इन मध्य अक्षांशीय या ध्रुवीय वाताग्री जेट स्ट्रीम प्रमुख रूप से 40 से 60 डिग्री अक्षांशों के बीच दोनों ही गोलार्धों में पाई जाती है। और इस ध्रुवीय वाताग्री जेट स्ट्रीम की स्थिति उपोष्ण जेट स्ट्रीम की तुलना में अधिक परिवर्तनशील है, अर्थात ये सूर्य के साथ उत्तर और दक्षिण की ओर इसका खिसकाव अधिक होता है। हालाँकि जेट स्ट्रीम के बारे में अभी तक विद्वानों को बहुत अधिक जानकारी प्राप्त नहीं हुई है और जेट स्ट्रीम एक अनसुलझी हुई गुत्थी की तरह अभी भी बहुत सी इस प्रकार की अवधारणाएँ हैं, इस प्रकार की जेट स्ट्रीम की विशेषताएँ हैं जिनके बारे में उनके कारणों का पता नहीं लगाया जा सका है। लेकिन फिर भी हमारे वायुमंडल की विभिन्न परिघटनाओं और विशेष रूप से मानसून को प्रभावित करने में जेट स्ट्रीम एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है और ये उच्च तलीय जो अत्यधिक तीव्र हवाओं की पेटी है, इसका धरातलीय वायुमंडलीय प्रवाह और क्षैतिज पवन संचार पर भी बहुत अधिक प्रभाव पड़ता है। तो ये जेट स्ट्रीम के बारे में कुछ महत्वपूर्ण विशेषताएँ थीं। उम्मीद करता हूँ आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर अवश्य करें तथा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।